आगिरकार रन मशीन विराट कोहली के बल्ले से साल 2019 का पहला टेस्ट शतक आई गया आस्ट्रेलिया के किलाब दिसंबर 2018 में पर्त के मैदान पर अपना आखरी शतक जमाने वाले विराट ने दस पारियों के बाद दक्षिन अफरीका के किलाब पूरे टेस्ट में दूसरे दिन शतकों का सूखा खत्म किया ये विराट के करियर का 26 सेकड़ा था इस सेंचुरी के साथ ही उन्होंने हमेशा की तरह एक के बादे कई रिकॉर्ड भी तोड़ डाले दरसल विराट कोहली शांदार बल्लेबाजी कर रहे हैं और दोरा शतक भी जड़ चुके हैं दक्षिड अफ्री की तेस गेंद बाज फिलेंडर की गेंद पर बैटरिंग स्ट्रेट डाइप से चौका जमाते ही विराट ने टेस्ट में 26 शतक जड़ने वाले दुनिया के 21 वे और भारत के चौते खिलाड़ी बन गए हैं तो कि इस से बेरे सचित दंद्रुकर, राउल द्रवड और गवसकर भी ये कारनामा कर चुके हैं इस मैच में विराट भारत की ओर से टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादर रन मनाने के मामले में साथ रिखिलाडी बन गए हैं कोली ने पूर्व खिलाडी दिलीव वेंक सरकर को पीछे छोड़ दिया वहीं कोली ने कप्तान की तौर पर टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादर शतक लगाने के मामले में रिखिपॉंटिंग के रिकॉर्ड्स की बराबरी कर ली अब कप्तान के रूप में टेस्ट क्रिकेट में रिकिपॉर्टिंग और कोली के नाम 19-19 शतक है इस लिस्ट में सबसे आगे हैं क्रीम स्मिथ जिन्होंने कप्तान के रूप में टेस्ट क्रिकेट में 25 शतक जड़े इससे पहले विराट कोली ने दक्षिन अफ्रीका एक खिलाब टेस्ट ट्रिकेट में सबसे जादा रन बनाने वाले भारती टेस्ट कप्तान बनने का गौरफ हासिल किया था कोली ने सचिन ददुलकर और दोनी को पीछे चोड़ते हुए रिकॉर्ड अपने नाम किया कोली तक्षिन अफ्रीका खिलाब बता और कप्तान छेसों से जादा रन मना चुके है कोली ने इस मैच में शांदार तरीके से अर्थ शतक और दोरा शतक भी जड़ा वो भारत के 11 अलग-अलग मैदानों पर शतक बनाने वाले खिलाडी बन गए इस से वहले रिकॉर्ड सचितन दुलकर के नाम था जिन्नोंने 10 मैदान पर शतक जड़ा था इस लिस्ट में तीसरे नमबर पर सहवाग और चौते पर ब्रविड हैं जिन्नोंने भारत के 9 ग्राउंड पर टेस्स क्रिकेट में शतक जड़ा है विराट ने टेस्स करियर का 26 शतक लगाने के साथ ही पाकिस्तान के पूर्ण कप्तान इंजमामुलहक को पीछे चोड़ दिया इंजमामुलहक ने 120 टेस्स मैचों में 25 शतक लगाये थे तीसरे नमबर पर वेस्ट इंडीस के क्लाइब वॉलकॉट का नमबर आता है टॉप टैन किस लिस्ट में विराट के लावा मुहमद अजरुद्दीन ही शामिल है उनका उसत करीब 51.2 का है एनपी न्यूसरोम की रिपोर्ट